हेलो कैसे है आप सब I hope you all are doing good welcome to the platform so guys आज एक important update आपके साथ share करना है एक बहुत ही अच्छी न्यूज है गुड न्यूज है आप सब के लिए एक और गुड न्यूज है आप लोग काफी टाइम से तयारी कर रहे हैं अब रिसेंटली काफी वेकंसी रिलीस होगी है लेकिन एप्लिकेंट्स क्योंकि बहुत ज्यादा है सो competition भी बहुत ही ज्यादा हाई है तो government ने फिर से जो है एक आपको पता है मूनसून सेशन चल रहा है अभी पारलिमेंट में और उसमें minister ने कहा है कि 16,000 प्लस ठीक है 16,000 से ज्यादा पोस्ट्स वेकंट है जिनको बहुत ही जल्दी advertise किया जाएगा वो identify हो चुकी है 16,000 पोस्ट्स और उसके बावजूद कुछ और 4-5,000 पोस्ट्स के लिए भी अभी committee identify कर लिया पोस्ट्स सब्सक्राइब 20,000 पोस्ट्स इन टोटल 16,000 बहुत जल्दी ही advertise यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा advertisement की तरफ से whether JKSSB और JKPSC दोनों इनको advertise करेगा सो आप जिस पोस्ट के लिए भी अभी तैयरी कर रहे हैं JKSSB पंचायत account assistant SI या जो भी over examination है आप अपनी तैयरी continue करें यही बहुत अच्छा chance है यही मौका है आपको government job पाने का तो चलिए देखते हैं यह सारी vacancies के बारे में मैं आपको आज इस वीडियो में थोड़ा सा बताऊंगा क्योंकि आप भी इससे motivate रहेंगे क्योंकि आपको पता रहेगा कि पोस्ट आने वाली है यह पहले की तरह नहीं है अब काफी vacancies आने वाली है अलरेड़ी बहुत सारे vacancies आनी है जिनके examinations आपको September October में देखने को मिलेंगे तो चलिए हम यहाँ पर आज बात करते हैं जो है 16,000 guested non guested posts हैं जुमएंट कश्मीर में यह कब तक यह vacancies fulfill की जाएंगी इनका process कब शुरू हो जाएगा कब application open हो जाएगा यह सारा हम इस video में देखने वाले हैं तो चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको सीधा news पे जो news यहाँ पे release होगी इसके related so यहाँ पे आप खुद ही देख सकते हैं यह जेके नियूज का आप इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं इसमें इसको यहाँ पे zoom कर लेता हो ओके तो चलिए आप देखते हैं यह आप देख रहे हैं हाइरिंग प्रॉसेस तो स्टार्ट फॉर सिक्स्टीन थाउजन पॉस्ट्स लेंग वेकंट इन जुमुएंड कश्मियु तो 16,000 से ज्यादा पॉस्ट्स जो वेकंट है मिनिस्टर ने इस बात को मौनसू सेशन पार्लिमेंट में अभी जो डिसकेशन चल रहे हैं उसमें इस बात को रखा है क्लारिफाई किया है कि जो हाइरिंग प्रॉसेस है ताट इस कि जो रिक्रूट्मेंट प्रॉसेस है वो बहुत जल्दी ही शुरू हो जाएगा 16,000 पोस्ट के लिए 16,000 से ज्यादा पोस्ट के लिए ठीक है तो आप के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है बहुत अच्छी गुड नियूज है ये नियूज अमीद करता हूँ आप ये नियूज सुनके देखके मौटिवेट हो जाएंगे और आप महनत करेंगे और आप हार्ड वर्क जो है एक्स्ट्रा आर्स अपने हार्ड वर्क में लगाएंगे और इन्शाला हार्ड वर्क वालों को ही महनत वालों को जॉब मिल दिये तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यह 28th को नियूज आई है जो मुएंट किश्मी गवर्मेंट has revealed that there have been 16,000 gazetted non-gazetted posts weakened these posts educated youth of the union territory accelerated जो एक कमेटे बिठाई गई है इसके लिए accelerated recruitment committee has been framed एक recruitment committee बिठाई गई है ARC committee उसको यहाँ पे जो है यह process handover कर दिया है कि identify करने के लिए तो यह accelerated recruitment रहेगा responding to the question तो minister जो labor labor and employment जो minister है रमेश्वर दिली इन्होंने कहा है कि has received from JK government through home affairs that UT has framed ARC ठीक है accordingly ARC UT ने with target of filling up vacancies immediately यहाँ पे देखिए यह बहुत ही important चीज़ है minister said that अब यहाँ पे देखते हैं जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ठीक है minister जो minister ने कहा है कि first जो committee है identify उन्होंने 10,000 post identify किये थे जिसमें class 4 की vacancies already release हो गी है special recruitment rules के अंडर further the minister said that the phase 2 accelerated recruitment drive committee has identified 12,379 guest non-guested vacancies और further added that 3,694 other guest non-guested vacancies have been seen for recruitment इनको भी identify किया गया है बहुत ही जल्दी इनका process हो जाएगा also the minister informed that the mission youth यहाँ पे एक और चीज़ है जो mission youth बहुत सारी schemes मैंने already आपके साथ share की थी ठीक है please वो scheme आप playlist में देखें बहुत सारी मुमकिन scheme के बारे में भी हमने बताया था तो 200 crore sanction किये गए थे बहुत सारी schemes के लिए under mission youth online जो portal है ठीक है under the program name मुमकिन scheme which is already financial aid is being given for setting up self employment ventures transport sector सत्रा सो unemployed youth have been given इनको सत्रा हजार स्वारी सत्रा हजार youth को already financial support मिला है back to village की तरफ से बहुत सारी vacancies हैं जो आपको government ने अभी recently release की है मैंने already उन पे आपके साथ detail में videos upload किये हैं आपको जाके देख सकते हैं बहुत सारे लोग बहुत अच्छा response मिला बहुत सारे लोग जो है applicants inquire कर रहे हैं इनके बारे में बहुत सारे लोग apply कर रहे हैं और कल ही एक scheme का result भी देखने को मिला that means selection एक 1500 जो है एक list निकाली गई थी उसमें 100 entrepreneurs को train किया जाएगा और उनको financial aid भी provide किया जाएगा तो यह हैं बहुत ही जल्दी आपको recruitment process देखने को मिलेगा 16,000 से ज्यादा post का जिस भी post के लिए आप अभी तैयारी कर रहे हैं जिसके लिए भी पढ़ रहे हैं तैयारी continue रखें आपको बहुत ही जल्दी job मिलने का भी बहुत अच्छा मोका मिलेगा यही था आज का वीडियो आपके साथ share करना था इस वीडियो से आपको definitely motivation मिलेगा क्योंकि आपको भी पता रहेगा कि बहुत सारी vacancies आने वाली हैं so that was all about this video that was all about this very good news for Jammu and Kashmir job aspirants thank you so much for watching stay tuned